Hello everyone, welcome to my YouTube channel maestrochartist. My name is Rahul. Stock market technical analysis के सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग jio financial services limited stock का फिर से एनालिसिस करने वाले हैं। पास्ट में मैंने दो एनालिसिस किया था, वहां पर मैंने एक एंट्री 275 रुपीज के पास बताया था, एक एंट्री मैं 335 रुपीज के पास बताया था जब इसने 375 का हाई लगाया था। अगर आप चैनल में नए हैं तो मैंने आई बटन में लिंक छोड़ दिया, वहां पे जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर एक कंसोलिडेशन बॉक्स था जिसमें मैंने आपको एंट्री बताया था कि मिनिमम आपका अपसाइड पे जो टारगेट है वो सेवेंटी रुपीज होना चाहिए, क्योंकि ये बॉक्स जो है सेवेंटी रुपीज का था उस टाइम पे। तो अपन ने अपसाइड पे जो मिनिमम टारगेट है सेवेंटी रुपीज का बोला था। एग्जैक्टली आप देखेंगे तो सेवेंटी रुपीज के ऊपर भी गया था। थ्री थर्टी फाइव के पास भी एंट्री करते टाइम पे मैंने आपको एक टारगेट निकाल के दिया था। अभी आपकी एंट्री कहाँ पे होनी चाहिए, आपका स्टॉप लॉस कहाँ होना चाहिए, टारगेट कहाँ होना चाहिए, ट्रेलिंग चीजें कहाँ होनी चाहिए, वो सब देख लेते हैं अपन। वीकली टाइम फ्रेम में अगर देखेंगे तो कोई भी कैंडल एक अच्छी अपने को क्लोजिंग नहीं मिल रही है। और डेली टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो स्टॉक जो है कंटिन्यूसली ट्रेंड लाइन के ऊपर पे ट्रेड कर रहा है। इट मीन्स यहाँ पर जब तक कि ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं आ जाता तब तक के अपने को एक कंफर्मेशन बनी रहेगी कि स्टॉक जो है अप ट्रेंड पे मूव कर रहा है। अब पॉइंट ये है कि स्टॉक अब एक चैनल के अंदर मूव करना स्टार्ट कर चुका है। इट मीन्स आने वाले टाइम पे बहुत अच्छा अपने को एक बड़ा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। पहली चीज हम कंसीडर करते हैं कि स्टॉक अगर नीचे पे आएगा तो क्या होना चाहिए। अगर स्टॉक यहाँ पर थ्री थर्टी फाइव रुपीज के नीचे आता है, जैसा मैंने आपको प्रीवियस स्विंग के पास बताया था कि यहाँ पर आपकी एंट्री होनी चाहिए थी थ्री थर्टी फाइव के पास, स्टॉप लॉस प्रीवियस स्विंग पे होना था और टारगेट आपका यहाँ होना चाहिए था। इट मीन्स यहाँ पर जहां पहले इसने रेजिस्टेंस का काम किया था, अब सपोर्ट का काम करेगा। थ्री थर्टी के नीचे अगर क्लोजिंग हो जाती है स्टॉक की, इट मीन्स ट्रेंड लाइन जो है ब्रेकआउट हो चुकी है और स्टॉक जो है फिर नेगेटिव साइड पे मूव कर सकता है। व्हाट इफ अगर अपसाइड पे मूव किया तो अपसाइड पे आपके पास पहला टारगेट जो है अब यहाँ पर निकल के आएगा थ्री एटी फाइव रुपीज के पास आपका जो है पहला टारगेट निकल के आएगा। और अगर ये चैनल को ब्रेकआउट दे देता है तो आप ये समझ के चलिए कि जितना भी इसके चैनल के पॉइंट्स रहेंगे, जैसे यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली एटी पॉइंट्स निकल के आ रहा है, तो जब ये अपना थ्री एटी के आसपास से निकालेगा तो आपका अपसाइड पे जो है एटी पॉइंट्स अप्रोक्सीमेटली आपको लेना चाहिए, जो फोर सिक्सटी रुपीज के पास, फोर फिफ्टी रुपीज के पास राउंड लेवल निकल के आ रहा है। अभी आपकी एंट्री कहाँ पे होनी चाहिए? अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्राइस एक्शन वाइज तो ये वाला जो है ये इसका प्रीवियस स्विंग है और यहाँ पर डाउन साइड पे ये वाला प्रीवियस स्विंग है। जैसे ही आपका ये प्रीवियस स्विंग निकालेगा थ्री सिक्सटी रुपीज के पास आपका ये वाला प्रीवियस स्विंग निकालेगा, तब आपकी एंट्री हो जानी चाहिए। प्रीवियस स्विंग जो एग्जैक्टली थ्री थर्टी फाइव रुपीज के पास है, यहाँ आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और मिनिमम टारगेट आपका कितना होना चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहली चीज, जितने भी आपके स्टॉप लॉस के पॉइंट निकल के आ रहे हैं, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव रुपीज अप्रोक्सीमेटली निकल के आ रहा है, तो अपसाइड पे आपका जो टारगेट है वो मिनिमम फिफ्टी रुपीज का होना चाहिए, जो अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देगा और चैनल के आसपास आपको एक टारगेट निकाल के देगा। अब आपको ये दिख रहा होगा कि प्राइस कहीं पे मूव नहीं कर रहा है, उसका भी मैं आपको एक रीजन बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पे आरएसआई इंडिकेटर लगाएंगे तो प्राइस के पास दो चीजें होती है, एक टाइम करेक्शन होता है, एक प्राइस करेक्शन होता है। अगर आरएसआई की वैल्यू देखेंगे आप तो यहाँ पर ये सेवेंटी फाइव रुपीज ओवरबॉट जोन में जा चुका है। स्टॉक के पास अभी पोटेंशियल नहीं है कि वो डाउन साइड पे आ जाए, स्टॉक बुलिश है, इस वजह से स्टॉक यहाँ पे कंटिन्यूसली साइडवेज बना रहेगा। लेकिन आरएसआई की जो वैल्यू है वो धीरे धीरे कुछ इस टाइप से नीचे आ जाएगी। उसके बाद जब भी आरएसआई की वैल्यू कंट्रोल में आ जाएगी तो स्टॉक एक सडन मोमेंटम अपसाइड पे देगा। ये होता है प्राइस एक्शन का और मोमेंटम का, अपने को इससे आरएसआई से इजीली, इजीली एक अपने को आइडिया लग जाता है। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। प्राइस एक्शन के पॉइंट्स पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, thank you.